त्रखंड की नैनिताल जिले के हलद्वानी सहर इस्तित कालढ़ूंगी चोराहे पर 200 साल पुराने कालुसिद्ध बाबा के मंदिर को सिप्ट किया जाने की तैयारी चल लही है दरसल यहो एतिहासिक मंदिर सिर्धालूं के लिए एक महत्वपून स्तान माना जाता है जिसके स्तानांतरन का निर्णे व्यापक चर्चा के बाद लिया गया है बताया जा रहा है कि कालुसिद्ध बाबा मंदिर के स्तानांतरन का मुख्यकालन बढ़ती यातायात समस्याओं और नगर के विस्तार को ध्यान मरकते हुए लिया गया है बता दें कि नैनिताल जले के हलदवानी सहर के बीचों बीच इस्तित 200 साल पुराने कालुसिद्ध मंदिर को दूसरी जगह सिफ्ट किया जाने की तैयारी चल लई है जिसको लेकर बीत सनिवार को सिटी मजिस्ट्रेड एपी वाजपेई स्टियम परितोस वर्मा और तहसिलदार सचिन कुमार ने मंदिर के महंत कालुगिरी महराज के साथ हुई वारता के बाद आम सहमती बना ली है दरसल परसासन का कहना है कि कालुषिद मंदिर को बगल में ही सिफ्ट किया जाएगा और 12 मिटर सडख चोड़ी करण के साथ यहां पर एक फूड ओवर ब्रिज बनाया जाएगा जिसके चलते जल्द ही मंदिर की सिफ्टिंग का कारिय सुरू किया जाएगा बताय जा रहा है कि मंगल पड़ाओ से रोड वेज स्टेशन तक सड़क का चोड़ी करण होना है जिसके तहत यहों एहम निर्णे लिया गया है बताते चलें कि कालू सिद्ध मंदिर हलदवानी सहर का रक्षक माना जाता है तथा मंदिर के भीतर लगा पीपल का पेड़ भी लोगों के लिए बिहद आस्ता का केंदर है क्योंकि यहां बहुत समय पहले कालू सिद्ध बाबा हलदवानी पहुंचे थे जुन्होंने मंदिर परिसर में पीपल के पेड़ के नीचे भगवान सनी की उपस्तिती जानकर एक मठ की इस्तापना की थी जो की आगे चल कर कालू सिद्ध बाबा मंदिर के रूप में परिवर्तित हो गया तब से लेकर आज तक यहां पर भगवान सनी की दसकों से पुरानी मूर्ति वराजमान है हालंकि मंदिर में इस्तित पेड कहां सिप्ट किया जाएगा इस पर अभी फैसला नहीं लिया गया है ऐसा माना जाता है कि उस समय यहां पर गुड और गन्ने का खूब कारोबार हुआ करता था इसलिए जो भी व्यापारी यहां से गुजरता था वो बाबा को परसाथ के लिए गुड देता था क्योंकि बाबा को गुड काफी पसंद था जिसके बाद से कालुसिद बाबा मंदिर में गुड चड़ाने की परंपरा सुरू हो गई आज भी यहां परंपरा चली आ रही है यही कारण है कि कालुसिद के मंदिर में रोजाना सिर्धालू की भीड लगी रहती है खास कर मंगल और सनिवार के दिन बड़ी संख्या में दूर दूर से सिर्धालू बाबा का आसिरवात देने आते हैं